कोरबा के हरदी बाजार इलाके में एक खूबसूरत मोर का बच्चा गाँव में आ गया। दोपहर की भीषण गर्मी में लोग अपने घर में आराम कर रहे थे। इसी दौरान नन्हा मेहमान एक ग्रामीण के घर पहुँच गया। एक ग्रामीण के घर की दहलीज पर बेहद खूबसूरत पक्षी बैठी थी। देखते ही देखते वह घर के अंदर आ गई। राष्ट्रीय पक्षी मोर के बच्चे को अपने घर में पाकर मुकेश और उसका परिवार काफ़ी रोमांचित थे।
गर्मी के मौसम में जंगल में भोजन और पानी के अभाव के कारण जंगली जीव जंतुओं को रिहायशी इलाके की ओर रुख करना पड़ता है, जो उनके लिए काफी खतरनाक होता है। कुछ ऐसे ही हालात निर्मित होने पर एक प्यासी बेबी पीकॉक उतरदा गाँव पहुँच गई। अपने घर आए नन्हे मेहमान को देखकर मुकेश कुमार काफी प्रसन्न नजर आए। उन्होंने मोर के बच्चे की खूब आवभगत की। राष्ट्रीय पक्षी को कोई नुकसान न पहुंचाए, इसके लिए उन्होंने मोर को अपने घर पर ही रख लिया। उसे देखने के लिए ग्रामीणों की भीड़ लग गई। वन विभाग को इसकी सूचना दी गई, जिसके बाद वन विभाग के कर्मचारी बेबी पीकॉक को सुरक्षित जंगल में आजाद कर दिया। ग्रैंड ACN न्यूज के लिए हरदी बाजार से विनोद उपाध्याय की रिपोर्ट।